तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो स्टार्टअप एंटरप्रेन्योर्स के लिए, वो बिजनेस ओनर्स के लिए जो बिजनेस शुरू करने वाले हैं, शुरू कर चुके हैं या अभी जैसे आप डामाडोल हालत है, इस जगह पे किस तरीके से आप अपने बिजनेस को और भी आगे बढ़ा सकते हैं, किस तरीके से आप अपना target audience डिफाइन कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं और target audience होता क्या है, अगर आपने कभी भी नहीं सुना है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होगा, आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये क्या है ये आपको समझना पड़ेगा कि target audience, target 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 का मतलब जैसे आपको पता है कि वो तीर धनुष अर्जुन ने जो मछली के आंख में जो वो टारगेट है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, पर target audience इसका मतलब क्या होता है? तो सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि जहाँ पे आप बिजनेस करने वाले हो या कोई भी बिजनेस शुरू करने वाले हो, स्टार्टअप शुरू करने वाले हो, शुरू कर चुके हो, कुछ भी करने वाले हो, प्रोडक्ट सर्विस कुछ भी आप बेच रहे हो, तो आपका एक ग्राहक होना पड़ेगा। अगर आपके पास कोई ग्राहक नहीं है तो आप किसको बेचोगे? आप ऐसे ही तो मतलब कुछ बना के बैठे नहीं रहोगे कि कोई आएगा, किसी ना किसी को तो बेचना पड़ेगा। तो वो किस कौन है, किस तरीके से आपको ढूंढना पड़ेगा। तो चलिए कुछ चीज़ें आपको तो बोलेंगे कि लोग कस्टमर कस्टमर कस्टमर, पर कस्टमर भी अलग होता है, कस्टमर की बहुत सारी परिभाषाएं होती हैं, बहुत सारे डिटेल्स होता है जो आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले जैसे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे दो चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। एक तो होता है यूज़र और बायर। यूज़र और बायर का मतलब होता है कि जो प्रोडक्ट या सर्विस आप बना रहे हैं उसको कौन इस्तेमाल करता है। बायर का मतलब कौन पैसा देता है, कौन उसके लिए आपको पैसा पे करता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा जो भी आप बिजनेस चलाते हैं, कोई भी प्रोडक्ट सर्विस आप बेच रहे हैं, तो यहाँ पे आपको मैं सिंपल एग्जांपल देने वाला हूँ। सिंपल एग्जांपल क्या है, फॉर एग्जांपल अगर आप घर में इंटरनेट लगाते हैं तो घर में इंटरनेट जो है, वाईफाई जो है, वो हर एक कोई फैमिली मेम्बर यूज़ करता है, मम्मी पापा जो बच्चे हैं घर के सबको या रिलेटिव दोस्त आके यूज़ करते हैं। पर पे कौन करता है? जो अर्निंग मेंबर है, एक ही मेंबर है या दो मेंबर पे करते हैं, पापा पे करते हैं या भैया जो है जॉब करता है वो पे करता है। तो यहाँ पे यूजर जो है मल्टीपल यूजर है पर बायर सिर्फ एक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि आप जो प्रोडक्ट और सर्विस जो बेच रहे हैं उसका यूजर कौन है और उसके लिए पैसा आपको कौन देगा, क्योंकि यहाँ पे आपके मार्केटिंग का स्ट्रैटेजी, आपके सेल्स का स्ट्रैटेजी जो आप बनाने वाले हैं वो कंप्लीटली उसके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे आपको ये भी देखना पड़ेगा, कुछ चीज़ें आपको ये भी ध्यान रखनी पड़ेगी, वो ये होता है कि बहुत बार यूज़र और बायर सेम होता है, कभी-कभी यूज़र और बायर सेम होता है। इसका मतलब ये है कि अब आप कोका कोला खरीदने वाले हो या थम्स अप खरीदने वाले हो, पेप्सी खरीदने वाले हो, खरीद के आप खुद पी रहे हो, तो यहाँ पे यूज़र कौन है? आप हो। बायर कौन है? आप हो, क्योंकि आप ही पी रहे हो, आप ही उसको कंज्यूम कर रहे हो और आप ही उसी के लिए पे कर रहे हो। बट यहाँ पे अगर आप कोका कोला या कैडबरी का कुछ अगर चॉकलेट खरीदते हैं और अपने वाइफ को देते हैं, गर्लफ्रेंड को देते हैं, मम्मी पापा किसी को अगर आप गिफ्ट में देते हैं, तो यहाँ पे यूज़र कौन है? जिसको आप गिफ्ट दे रहे हो वो आपका यूज़र है, और बायर कौन है? आप हो, जिसने उसके लिए पैसा पे किया है। तो यहाँ पे आपका प्रोडक्ट हर एक जगह पे अलग-अलग आपका यूज़र डेफिनेशन अलग होता है, बायर डेफिनेशन होता है। तो यहाँ पे ये चीज़ आपको ध्यान, ध्यान में रखना पड़ेगा, क्योंकि बहुत बार मेरा भी ऐसा गलती हुआ है, मैंने भी ऐसा बहुत सारा गलती किया है। यहाँ पे यूज़र और बायर अगर आप सही तरीके से डिफाइन नहीं करते हैं तो फिर बाद में जाके आपको प्रॉब्लम होगा, क्योंकि तब आप बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करोगे, मोनेटाइजेशन में आप स्ट्रगल करोगे। तो यहाँ पे ऐसे आप देख पा रहे हैं कि अगर आप सही तरीके से अपना target audience अगर नहीं ढूंढते हैं तो इसके क्या होता है, इसके नफ़ा नुकसान क्या होता है।
तो सबसे पहला प्रॉब्लम ये होता है कि क्योंकि आपको यही पता नहीं है कि आपका प्रोडक्ट कौन यूज़ करेगा और कौन उसके लिए पैसा देगा, तो यहाँ पे सेल्स और मार्केटिंग में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आएगा। शायद से अगर आप कैडबरी बेच रहे हैं, आप बच्चों को टारगेट कर रहे हैं, बच्चों के लिए आपने स्पेशल कोई मिठाई बनाया या कोई आपने कैडबरी बनाया, चॉकलेट बनाया, आप बच्चों को मार्केटिंग कर रहे हो, बच्चे तो खरीदेंगे नहीं, पैसा कौन देगा, उनके माँ बाप देंगे। तो यहाँ पे यूजर और बायर अलग हो जाता है। तो यहाँ पे आपका जो मार्केटिंग का जो स्ट्रैटेजी है वो अलग हो जाएगा कि आपके बच्चे के लिए ये खरीदे, आपके बच्चे के लिए वो खरीदे। जैसे सिंपल एग्जाम्पल है हॉर्लिक्स का एग्जाम एग्जाम्पल है, बोर्नवीटा का एग्जाम्पल है, या जितने भी सारे बाईजूस का एग्जाम्पल है, अनअकैडमी का एग्जाम्पल है। यहाँ पे इसका target audience होता है बच्चे या जो छोटे एज के होते हैं, चिल्ड्रन जो होते हैं, और बायर होता है उसके मम्मी पापा। इसलिए आप देखोगे एडवर्टीजमेंट में यहाँ पे हेल्थ के बारे में बात करते हैं, यहाँ पे उनके आउटकम के कितना अच्छा रिजल्ट करेगा आपका बेटा या बेटी, उसके बारे में बात किया जाता है। नेक्स्ट हो जाता है कि अगर आपका जो target audience अगर सही नहीं है, अगर आप देख रहे हैं कि आपको अपर मिडिल क्लास को टारगेट करना है और उस जगह पे आप लोअर मिडिल क्लास को टारगेट कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली प्रोडक्ट सेटिस्फैक्शन होगा नहीं, प्राइस बहुत ज़्यादा होगा, आपको सेल्स में मार्केटिंग में ज़्यादा एफर्ट डालना पड़ेगा। और इसकी वजह से अगर आप जो कस्टमर है उसको अगर सही वैल्यू नहीं दे सकते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, आपका जो कस्टमर फीडबैक है वो खराब हो जाएगा। और नेक्स्ट, अगर कस्टमर फीडबैक खराब है तो यहाँ पे आपका रिव्यू भी अच्छा नहीं आएगा। और अगर आपका रिव्यू अच्छा नहीं है, अगर आपका प्रोडक्ट या सर्विस जो इस्तेमाल कर रहे हैं, कस्टमर इस्तेमाल कर रहे हैं, उसका अगर आपका फीडबैक अगर अच्छा नहीं होगा तो बहुत बार आपको कोई सू भी कर सकता है, आपके अगेंस्ट में कोई लीगल केस भी कर सकता है। तो इस जगह पे ये बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस आप फेस कर सकते हैं अगर आपका target audience अगर आप सही तरीके से नहीं ढूंढते हैं। तो यहाँ पे कैसे पहचाने, अभी अभी तो आपको समझ में आ गया होगा कि target audience क्या होता है, किस तरीके से कितना जानलेवा ये हो सकता है आपके लिए, अपने बिजनेस के लिए। तो इस जगह पे आप कैसे अपने target audience को पहचान सकते हैं, कैसे आप इसको एनालिसिस कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल चीज़ है, चलिए देखते हैं। तो जैसे आप देख पा रहे हैं तीन सिंपल पॉइंट है, आप नोट डाउन कर सकते हैं, आप इसको एक स्क्रीनशॉट लेके अपने पास रख सकते हैं। वो सबसे पहला ये है कि कॉम्पिटिटर एनालिसिस आपको करना पड़ेगा। कॉम्पिटिटर एनालिसिस का मतलब ये है कि आपके कॉम्पिटिशन में कौन है। अगर आप देखते हैं कि आप कोई फॉर एग्जाम्पल चॉकलेट बेचते हैं तो आपका आपका जो कंपटीशन है वो कौन है, वो कैसे अपने टारगेट उसका target audience क्या है, वो किस प्राइस पॉइंट में बेच रहा है, वो कौन सा स्ट्रैटेजी इस्तेमाल कर रहा है। तो आपको सबसे पहले अपना कॉम्पिटिटर जो है वो एनालिसिस करना पड़ेगा। नेक्स्ट हो जाता है मार्केट एनालिसिस, क्योंकि मार्केट जो है वहाँ पे बहुत सी अलग अलग टाइप के कस्टमर्स होते हैं, कोई रिच होता है, कोई मिडिल क्लास होता है, कोई लोअर क्लास होता है, कोई होता है कि बहुत आपका बेयर मिनिमम एसेंशियल जिसको हम कहते हैं। तो यहाँ पे आपको मार्केट एनालिसिस करना पड़ेगा, आप कौन से सेगमेंट को टारगेट करना चाहते हैं, क्योंकि उसके ऊपर डिपेंड करेगा आपका मार्केटिंग, सेल्स और जो भी प्रोडक्ट का प्राइसिंग होगा, जो भी स्ट्रैटेजी होगा, जो भी प्रोडक्ट आप डेवलप करेंगे वो उसके ऊपर कंप्लीटली डिपेंड करता है। नेक्स्ट हो जाता है जब आपको मार्केट एनालिसिस आपने कर लिया, आपको पता चल गया कि यही मेरा target audience है, फिर आपको करना पड़ेगा क्या, आपको करना पड़ेगा मार्केट सर्वे। जी हाँ, मार्केट सर्वे आपको करना पड़ेगा। मार्केट में आपको उतर के देखना पड़ेगा, लोगों से बात करना पड़ेगा, कस्टमर के साथ बात करना पड़ेगा, कस्टमर के साथ बात करके उसका जो रिक्वायरमेंट है, प्रॉब्लम है, क्वेरी है, क्वेश्चन है, जो भी उसका फीडबैक होता है, अच्छा बुरा जो भी होता है। जैसे मैंने पहले एक वीडियो में कहा था कि adapt, understand, test, feedback, adapt, understand, test, feedback, आपको वो कंटिन्यूसली करते रहना पड़ेगा, खुद के बिजनेस को मॉर्फ करते रहना पड़ेगा, खुद के बिजनेस को आगे लेके जाके प्रोग्रेस करते रहना पड़ेगा। तो मार्केट सर्वे के माध्यम से आपको ये पता चल जाएगा कि कभी आप For example upper middle class से आपने शुरू किया, फिर आपने लोअर मिडिल क्लास से शुरू किया, फिर मिडिल क्लास से शुरू किया, फिर आप एक्सपेरिमेंट करने के बाद आपने देखा कि मेरा target audience lower middle class है, तो आप फिर उसी पे ध्यान दो, आप उसी पे आप फोकस करो, आप उसी को बेचो। फिर यहाँ पे आप जैसे देख पा रहे हैं कि आपने एनालिसिस सब कुछ करने के बाद यहाँ पे टेस्टिंग और मॉर्फिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे हमारा एक वीडियो था मॉर्फिंग के बारे में, किस तरीके से आप खुद को अडेप्ट कर सकते हैं, कैसे आप इस लॉकडाउन में अपने बिजनेस को सर्वाइव कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जो करना पड़ेगा वो ये है कि पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें, क्योंकि यहाँ पे आपको एक ट्रस्ट बिल्डअप करना पड़ेगा। अगर आपका नया ब्रांड है, नया बिजनेस है, नया प्रोडक्ट है, नया सर्विस है, आप नए मार्केट में उतरे हो, कोई आप पे विश्वास नहीं करता है और करेगा भी नहीं, मेरे ऊपर भी नहीं करता था। अब आस्ते आस्ते जब आप धक्का खाते हो, लोगों को आप कन्विंस करते हो, ट्रस्ट दिलाते हो, तो फिर उसको आप फ्री में ट्रायल देते हो। इसलिए आप देखोगे फ्री सैंपल, फ्री ट्रायल बोलते हैं उसको। तो यहाँ पे पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। नेक्स्ट हो जाता है कि आपको आपका यूजर और बायर जो है उसका रिएक्शन फीडबैक आपको समझना पड़ेगा, उसका रिक्वायरमेंट क्या है। अगर आप एक बच्चे को चॉकलेट देते हो, वो कहता है कि नहीं बहुत ही ज़्यादा तीखा है, मतलब तीखा भी नहीं कहूँगा, बहुत ही ज़्यादा बिटर है। बिटर का मतलब ये होता है कि बहुत ज़्यादा आपने जो कोको का क्वान्टिटी है वो बढ़ा दिया है, इसलिए उसको बहुत ही मतलब आपका बिटर लग रहा है, क्योंकि कॉफ आप चॉकलेट में को आपका कोको जो होता है, कोको पाउडर जो होता है, बहुत ज़्यादा डालोगे तो वो बहुत ही बिटर हो जाता है, वो खाने में अच्छा नहीं लगता। उसमें आपको शुगर कंटेंट बनाना बढ़ाना पड़ेगा, मिल्क बढ़ाना पड़ेगा, कोको जो पाउडर आप डाल रहे हो उसको थोड़ा सा कम करना पड़ेगा, क्योंकि उसमें आपका मिठास जो है फिर वो बढ़ जाती है। तो यहाँ पे आपको यूजर का, बायर का जो फीडबैक है, जो रिएक्शन है वो देखना पड़ेगा। अगर बायर कहता है कि नहीं यार आपका जो प्राइसिंग ना बहुत ज़्यादा है, दूसरे का ना बहुत अच्छा क्वालिटी दे रहा है पर दाम कम है, तो फिर आप मार्केट शेयर लूज करोगे, आप कस्टमर लूज करोगे। तो यहाँ पे आपको अडेप्ट करना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा किस तरीके से मैं अपने जो कॉस्ट, जिस कॉस्ट में मैं ऑफर कर रहा हूँ उसको मैं कम कर सकता हूँ और किस तरीके से मैं उस कस्टमर को रिटेन कर सकता हूँ और नए नए कस्टमर को एक्वायर कर सकता हूँ। नेक्स्ट, जैसे आपको पता है कि अगर आप फीडबैक ले रहे हैं या खुद को इम्प्रूव कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या होता है, खुद को इम्प्रूव ही करना होता है, प्रोग्रेस करना होता है। जब आपने कस्टमर का फीडबैक लिया, कस्टमर का ट्रस्ट गेन किया, वो आपको ऑनेस्ट फीडबैक देगा, वो आपको बताएगा कि ये सही है, ये गलत है, ये सही है, ये गलत है। तो इस जगह पे आप खुद को इम्प्रूव कर सकते हैं। जैसे मैंने पहले भी कहा है, टेस्ट टेस्ट अंडर यहाँ पे adapt, understand, test, feedback, adapt, understand, test, feedback, ये चारों चीज आपको करते रहना पड़ेगा constantly, every month, every week, और हो सके तो एवरी डे। अगर आप करते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये जगह थोड़ा सा चेंज करना है, ये जगह थोड़ा सा चेंज करना है। जैसे आप गाड़ी चलाते हैं, गाड़ी चलाते वक्त आप एक्सीलरेटर का थोड़ा एडजस्टमेंट करते हैं, उसी तरीके से आपके प्रोडक्ट, सर्विस, बिजनेस का, ब्रांड का इस तरीके से फाइन ट्यूनिंग करके आपको आगे बढ़ते रहना पड़ेगा, अपने बिजनेस को इंप्रूव और प्रोग्रेस करते रहना पड़ेगा। तो ये आपका असाइनमेंट है। जब आप बिजनेस के बारे में इस वीडियो को देख रहे हैं, अपने बिजनेस के बारे में, अपने स्टार्टअप के बारे में, अपने प्रोडक्ट से प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में आप देख रहे हैं, तो यहाँ पे सिर्फ वीडियो देखने से नहीं होता, यहाँ पे आपको एक्सरसाइज में मैं दूंगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो ये है कि जैसे आप देख पा रहे हैं कि आपके बिजनेस का target audience कौन है, ये आपको डिटरमाइन करना पड़ेगा, क्योंकि आप कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, पर अभी आप पेन एंड पेपर ले लो और खुद प्रैक्टिस करो, खुद देखो कि मेरा target audience कौन है, मेरा यहाँ पे यूजर कौन है, मेरा यहाँ पे बायर कौन है। यहाँ पे क्या आप गलत target audience को तो नहीं बेच रहे हैं, क्यों क्या आपका सेल इसलिए कम हो चुका है क्योंकि आप गलत target audience को टारगेट कर रहे हो, वहाँ पे सेल्स मार्केटिंग में आपको दिक्कत हो रही है। अगर आपका यहाँ पे जो भी target audience है उसको आप सही तरीके से आइडेंटिफाई करो। कॉम्पिटिटर एनालिसिस आपको करना पड़ेगा, आपका कंपटीशन क्या कर रहा है, आपका कंपटीशन ऐसा क्या कर रहा है कि वो जीत रहा है, आप हार रहे हैं, आप उसको कम्पीट आप पीछे आ जा रहे हो, क्यों आ जा रहे हो, ये रीज़न आपको जानना ही पड़ेगा। उसी के साथ साथ आपको मार्केट सर्वे करना पड़ेगा, जो मौजूदा कस्टमर है, जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है, उनके साथ बात कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेंबर के साथ बिजनेस मत कीजिए, उनके साथ बिजनेस के बारे में फीडबैक मत लीजिए, क्योंकि वो हमेशा आपको फॉल्स फीडबैक देंगे आपके इमोशन को बरकरार रखने के लिए, आपके इमोशन को ठेस नहीं पहुंचाने के लिए। तो यहाँ पे आप मार्केट सर्वे जरूर करें, जो अभी आपके एग्जिस्टिंग कस्टमर है, रैंडम लोगों के साथ आप बात कर सकते हैं, उनके साथ फीडबैक ले सकते हैं, उनसे आप सलाह मशवरा ले सकते हैं कि उनका फीडबैक क्या है, वो प्रोडक्ट यूज़ करने के बाद क्या वो हैप्पी है, क्या इंप्रूवमेंट करना चाहिए। तो इसके बाद आपको ये पता चलेगा कि आपका target audience आप रिफाइन कर पाएंगे। जैसे मैंने बार बार कहा है, यहाँ पे अडेप्ट, अंडरस्टैंड, टेस्ट, फीडबैक के माध्यम से आप अपने बिजनेस को इंप्रूव और प्रोग्रेस कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा मिला होगा कि target audience क्या होता है। और मैं इतना पसीना पसीना इसलिए हो रहा हूँ क्योंकि हमारे यहाँ पे लाइट नहीं है, कोलकाता में तूफान हो रहा है, अभी बाहर बारिश हो रही है, लाइट कुछ नहीं है, फैन भी नहीं चल रहा है, तो समहाउ मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि आप ही के लिए करना पड़ता है। आपको जब मैंने हेल्प करने की ठानी हुई है तो करना ही पड़ेगा, थोड़ा पसीना बहाने से तो क्या होता है, लोग खून बहाते हैं। हमारे सुभाष चंद्र नेताजी ने खून बहाया था और मैं अगर थोड़ा पसीना आपके लिए बहाता हूँ तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो इसी के साथ मैं आशा करता हूँ इस वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिलेगा और सीखने सीखने को आपको मिला होगा। और उसी के साथ साथ आप डिटरमाइन कीजिए कि आपके बिजनेस का target audience कौन है, और कोई भी आपका क्वेश्चन क्वेरी है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, आप हमारे Telegram Group के साथ जुड़ सकते हैं और उसी के साथ साथ आप मुझे Twitter पे फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पे मैं बहुत सारी चीज़ें मैं शेयर करता रहता हूँ, आपको भी पसंद आएगा। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए आपके लिए यूजफुल रहा होगा। Thank you, take care, bye bye and जय हिंद।